आंखों में नींद बहुत है पर सोना नहीं है। यही समय है बच्चों कुछ करने का, इसे खोना नहीं है। अब नीट के एग्जाम भी आने ही वाले हैं और जो बच्चे जेई की तैयारी कर रहे हैं वो मई का एग्जाम देंगे और अभी पहले चरण के एग्जाम चल ही रहे हैं। तो इस समय बच्चे अक्सर पूछते रहते हैं कि सर अब हम अपने पूरे सिलेबस को कैसे रिवाइज करें। जो बच्चे अपना सिलेबस कंप्लीट कर चुके हैं वो रिवाइज कैसे करें, उनके लिए एक छोटी सी टिप मैं आपको दे रहा हूं। इस समय बच्चों आपको रेट्रोस्कोपिक स्टडी करनी है, मींस आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस ज्यादा से ज्यादा करें। जितनी ज्यादा क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही ज्यादा कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा। और तरीका यह है बच्चों कि आप अगर नीट का एग्जाम देंगे तो 45 क्वेश्चन आपको एक सवा घंटे के अंदर कंप्लीट करने की प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो इसके लिए आप अभी से 45 क्वेश्चंस आप कंप्लीट करने की प्रैक्टिस करें, ठीक है, जैसे कि आप एग्जाम में करते हैं। उसके लिए मान लीजिए आप 45 क्वेश्चन कर रहे हैं एक सवा घंटे के अंदर और उसमें से हमारे 30 बन गए, बाकी के 15 क्वेश्चन नहीं बने। तो अब आप क्या करेंगे, इन 15 क्वेश्चन के लिए, इन 15 क्वेश्चन के लिए हम देखेंगे कौन-कौन से चैप्टर के क्वेश्चन हैं ये, कौन-कौन से टॉपिक के क्वेश्चन हैं, कौन से फॉर्मूले, कौन से, अ, कॉन्सेप्ट इसमें लग रहे हैं जो हमसे अभी नहीं बने हैं या हमें रिकॉल नहीं हुए हैं। अब इन कॉन्सेप्ट पर आप जाइए, इनकी थ्योरी पर जाइए, इनकी आप फिर से एक बार इन सभी फॉर्मूलेज को रिपीट करें, रिकॉल करें। आप इस तरह से आप स्टडी करें। इस समय आप क्वेश्चन से थ्योरी पर जाएं, क्वेश्चन से कॉन्सेप्ट पर जाएं, क्वेश्चन से आप फॉर्मूले पर जाएं। मींस आप जो 15 क्वेश्चन नहीं बने हैं उन क्वेश्चंस की थ्योरी, उन कॉन्सेप्ट के क्वेश्चंस जो क्लास में आपको करवाए गए हैं उनको आप रिकॉल करें, उनको रिवाइज करें, जिससे कि होगा ये कि आप एक क्वेश्चन के लिए अगर उसकी थ्योरी, उसका कॉन्सेप्ट, उसका फॉर्मूला ढूंढेंगे तो आप उस क्वेश्चन के बहाने पूरा कॉन्सेप्ट, पूरी थ्योरी उसकी आप कर पाएंगे, रिकॉल कर पाएंगे। और आगे आने वाले टेस्ट में, आगे आने वाले जब भी आप प्रैक्टिस कर रहे होंगे तो उस टाइप के क्वेश्चंस आपसे गलत नहीं होंगे, ठीक है। तो अब आपकी प्रैक्टिस ऐसी होनी चाहिए कि एकदम टाइम बाउंड प्रैक्टिस होनी चाहिए एक तो, दूसरा जो क्वेश्चंस हमसे नहीं बने हैं आप उनके लिए थ्योरी पर, उनके लिए कॉन्सेप्ट पर आप पहुंचिए। अब बच्चों इस फाइनल रिवीजन में यही तरीका है कि आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें और जो नहीं बन रहे हैं उनके लिए आप थ्योरी कॉन्सेप्ट को रिकॉल करें, रिवाइज करें फिर से, ना कि पूरी थ्योरी एक बार फिर से पढ़ के फिर हम क्वेश्चन पर आए। अदरवाइज इसमें तो बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि आप फिर से पूरी की पूरी थ्योरी रिवाइज करेंगे, सारे फॉर्मूले रिवाइज करेंगे, सारे कॉन्सेप्ट रिवाइज करेंगे, फिर नंबर ऑफ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस पर आएंगे, तो ये एक्स्ट्रा टाइम ले जाएगी आपसे। इससे अच्छा है कि आप डायरेक्ट क्वेश्चन पर आएं और आपसे जो जो क्वेश्चन बनते चले जाएंगे, इसका मतलब उसकी थ्योरी तो हमें पहले से पता है, आती है, ठीक है ना। जो नहीं बने हैं उससे हमें अपने आप को एनालाइज करने में आसानी होगी कि किस टाइप के क्वेश्चंस, किस टाइप के आ, जो थ्योरी या कॉन्सेप्ट हैं हमसे मिस हो रहे हैं, तो उन्हीं की ही आपको केवल प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, जिससे कि टाइम सेव होगा बच्चों। और ऐसे जब आप लगातार 45 45 क्वेश्चंस के प्रैक्टिस सेट, कई प्रैक्टिस सेट आप कंप्लीट कर लेंगे, तो उन प्रैक्टिस सेट, सेट्स में जो जो कॉन्सेप्ट के क्वेश्चंस आपसे नहीं बन रहे होंगे वो एक बार फिर से आप इसी मेथड से रिकॉल कर पाएंगे, ठीक है। तो ऐसा करिए बच्चे, और आप देखेंगे आपके आगे आने वाले टेस्ट में और फाइनल एग्जाम जब नीट का होगा या जेई का होगा, तो उसमें जो रैंक आपने सोच रखी है, जितने मार्क्स सोच रखे हैं, उससे ज़्यादा मार्क्स 100% आएंगे, ये मेरा ऐसा विश्वास है। आप करिए जरूर इसको। Okay, thank you.